तो आज आप सभी को दिपावली की हार्दिक पदाएं आप सभी यूटूब फैमिली को दंतेरस और दिपावली की हार्दिक सुपकामनाई आज दंतेरस के उपलक्स में हमारी प्रिया सर ने हमें काफी धेर सारी उपारता मिठाएं है एलम भी आ स्फ खील चलुक ऑफ और आसर वाह को कि उन्हों ने ABD इसका और मीस समझा और में इतना सारत प्यार वास रभाद्य और वो उनका जो हमारे समय उनका नेजर रूषा काफी अच्छा है और वह एप्लोई को एप्लोई की तरह नहीं मानते हैं बिल की अपने भाई olla की कि तुर मानते हैं कर लिए है है कि सब्सक्राइब कल का विलोग कंटिन्यू करते हैं तो दोस्तों आज आप सभी को दिपावली की हारतिक पदाईयां और सुब कामनाएं आप जहां भी रहो खुस रहो अपने फैमिली फ्रेंड के साथ आप बहुत सारा एंजोई करो और दिपावली को और अच्छे से सेलिब्रेट कर पाऊ तो हो खिश के सामने की तरफ Kehradun už जो यहां से काफी अच्छा दिख रहा है वैसे लेकिन फॉन से पजणाता दिक नहीं पा रहा है हो था निक्रीन पहुत अच्छा लग रहा है वाँ पकी यहांसे भी आप देख सकते और समने का मौसम बहुत अच्छा लग रहा है और यह भी तो फाइनली दोस्तों आज दिपावली के उपलक्स में मॉर्निंग की पूजा भी हो गई है और ये हमागा अभी रात के बज़ रहे हैं साड़े नौ और मैं निकल चुका हूँ इन खूबसूरत सहर में आप देख सकतो हूँ चार उतरब कितनी लाइट और लड़ियों से एक दम पूरा सहर जग मगा रहा है वाह सामने की विल्डिंग में काफी अच्छा लाइटिंग किया गया है और बहुती सुन्दर भी लग रहा है और सामने की तरफ आप देख सकतो हूँ यह तहरत उनका सुन्दर न जा रहा है कितना जग मगा रहा है सहर वाह कितना सुन्दर लग रहा है रंग भी रंगी लाइटों से सजा हुआ है सुन्दर सा सहर बहुती जग मगा रहा है वाह हरी ल को को मन मोहित करने वाला द्रिश्य है हैप्पी दिवाली